ओम शांतिंग आज बाइस जुलाईं दो हजार चावेज बाबा के महवाक्चे हैं, मीथे बच्चें देही अभिमानी बनओं तो शीतल हो जाएंगे, विकारों की बास निकल जाएंगे, अंतर मुखें हो जाएंगे, फूल बन जाएंगे प्रश्ण है, बाब दादा सभी बच्च को कौन से दो वर्दान देते हैं, उन्हें स्वरूप मिलाने के विधी क्या है, उतर है, बाबा सभी बच्च को शांती और सुख का वर्दान देते है बाबा कहते बच्चे तुम शान्ती में रहने का अभ्यास करो, कोई उल्टा सुल्टा बोलते है तो तम जवाब ना दो, तुम्हें शान्त रहना है, फालतु जर्मुई जग्मुई की बातें नहीं करनी है, किसी को भी दुख नहीं देना है, मुख में शान्ती का मुहलरा डाल दो, तो यह दोनों वर्दान स्वरूप में आ जाएंगे, आउं शान्ती, मिठे मिठे बच्चे कभी सम्मुख है, कभी दूर चले जाते है, सम्मुख फिर वही रहते है, जो याद करते है, क्योंकि याद की जात्रा में ही सब कुछ समाया गाया जाता है ना, नजर से निहाल, आत्मा की नजर जाती है परम पिता में, और कुछ भी उनको अच्छा नहीं लगता, उनको याद करने से विकर्म विनाश होते हैं, तो अपने पर कितनी खबरदारीं रखनी चाहिए, याद ना करने से माया समझ जाती है, इनका योग तूटा हुआ है, तो अपनी तरफ खीचती है, कुछ न कुछ उल्टा कर्म करा देती है, ऐसे बापकी निन्दा कराते हैं, भग्तिमार्ग में गाते हैं, बाबा, मेरे तुम एक आप, दूसरा ना कोई, तब बाप कहते हैं, बच्चे मन्जिल बहुत उची है, काम करते हुए, बाप को याद करना यह है, उच ते उच मन्जिल, इसमें प्रैक्टिस बहुत अच्छी चाहिए, नहीं तो निन्दक बन जाते हैं, उल्टा काम करने वाले, समझो कोई में क्रोध आया, आपस में लड़ते जखरते हैं, तो भी निन्दा कराईना, इसमें बड़ी खबरदारी रखनी है, अपने ग्रहस्त विहवार में रहते हुए, बुद्धी बाप से लगानी है, ऐसे नहीं कि कोई संपूर्ण हो गया है, नहीं, कोशिश ऐसी करनी चाहिए, हम देही अभिमानी बनें, देही अभिमान में आने से कुछ न कुछ उल्टा काम करते हैं, तो गया बाप की निन्दा कराते हैं, बाप कहते हैं, ऐसी सत्गुरू की निन्दा कराने वाले लक्ष्मी नारायन बनने की ठोरपा ना सकें, इसलिए पूरा पुरुशार्थ करते रहु, इस से तम बहुत ही शीतल बन जाएंगे, पाच विकारों की बातें सब निकल जाएगी, बाप से वहत ताकत मिल जाएगी, कामकाज भी करना है, बाप ऐसे नहीं कहते कि कर्म ना करो, वहाँ तो तुम्हारे कर्म अकर्म हो जाएंगे, काल युग में जो कर्म होते हैं, वह विकर्म हो जाते हैं, अभि संगम युगपर तुमको सीखना होता है, वहाँ सीखने की बात नहीं, यहाँ की शिक्षा हीं वहाँ साथ चलेगी, बाप बच्चों को समझाते हैं, बाहर मुक्तां अच्छी नहीं है, अंतर मुखी भवर, वह भी समय आएगा, जबकि तुम बच्चे अंतर मुख हो जाएंगे, सिवाए बाप के और कुछ याद नहीं आएगा, तुम आए भी ऐसे थे, कोई की याद नहीं थी, गर्भ से जब बाहर निकले, तब पता पड़ा, कि यह हमारे माबाप है, यह फलाना है, तो फिर अब जाना भी ऐसे है, हम एक बाप के है, और कोई उनके सिवाए, बुद्धी में जाद न आए, भल टाइम पड़ा है, परंत पुरिशार्थ तो पूरी रीती करना है, शरीर पर तो कोई भरोसा नहीं, कोशिश करते रहना चाहिए, घर में भी बहुत शान्ती हो, क्लेश नहीं, नहीं तो सब कहेंगे, इनमें कितनी अशान्ती है, तुम बच्चों को तो रहना है, बिलकुल शान्त, तुम शान्ती का वर्सा ले रहे हो ना, अभी तुम रहते हो, काटों के बीच में, फूलों के बीच में, नहीं हो, काटों के बीच रहे, फूल बनना है, काटों का काटा नहीं बनना है, जितना तुम बापको यात करेंगे उतना शान्त रहेंगे कोई उल्टा सुल्टा बोले तुम शान्ती में रहो आत्मा है ही शान्त आत्मा का स्वधर्म है शान्त तुम जानते हो अभी हमको उस घर में जाना है बाप भी है शान्ती का सागर कहते है तुमको भी शान्ती का सागर बनना है फाल्तु जर्मूई जग्मूई बहुत नुकसान करती है बाप डारेक्शन देते है ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए इससे तुम बाप के नंदा कराते हो शान्ती में कोई नंदा वविकर्म होता नहीं बाप को यात करते रहने से और ही विकर्म विनाश होंगे अशान्त न खुद हो न औरो को करो किसको दुख देने से आत्मा नाराज होती है बहुत है जो रिपोर्ट लिखते है बाबा यह घर में आते है तो धम चक्र मचा देते है बाबा लिखते है तुम अपने शान्ती स्वधर्म में रहो हातम ताई की कहानी भी है ना उनको कहा तुम मुख में वो हलरा डाल दो तो आवाज निकलेगा ही नहीं बोल नहीं सकेंगे तुम बच्चों को शान्ती में रहना है मनुष्य शांती के लिए बहुत धक्के खाते है तुम बच्चे जानते हो हमारा मीठा बाबा शांती का सागर है शांती कराते कराते विश्य में शांती स्थापन करते है अपने भविश्य मर्तबे को भी जात करो वहा होता ही है एक धर्म, दूसरा कोई धर्म होता नहीं उनको ही विश्य में शांती कहा जाता है फिर जब दूसरे दूसरे धर्म आते हैं तो हंगा में होते हैं अभी कितनी शांती रहती है समझते हो हमारा घर वही है हमारा स्वधर्म है शांत ऐसे तो नहीं कहेंगे शरीर का स्वधर्म शांत है शरीर विनाशी चीज है आत्मा और विनाशी चीज है जितना समय आत्माई वहां रहती है तो कितना शांत रहती है यहां तो सारी दुनिया में अशांती है इसलिए शांती मांगते रहते है परन तुम कोई चाहे सदा शांत में रहे यह तो हूँ ना सके भल तरे सठ जन्म वहां रहते हैं फिर भी आना जरूर पड़ेगा अपना पांठ दुख सुख का बज़ा कर फिर चले जाएंगे ग्रामा को अच्छी रीटी ध्यान में रखना होता है तुम बच्चा को भी ध्यान में रहे के बाबा हमको वर्दान देते हैं सुख और शांती का ब्रम्मा की आत्मा भी सब सुनती हैं सबसे नज़्दीक तो इनके कान सुनते हैं इनका मुख कान के नज़्दीक है तुम्हारा फिर इतना दूर है यह जट सुन लेते हैं सब बातें समझ सकते हैं बाब कहते हैं मिठी मिठी बच्चों मिठी मिठे तो सबको कहते हैं क्योंकि बच्चे तो सब हैं जो भी जीव आत्माई है वह सब बाप के बच्चे अविनाशी है शरीर तो विनाशी है बाप अविनाशी है बच्चे आत्माई भी अविनाशी है बाप बच्चों से वारता लाप करते है इसको कहा जाता है रोहानी नौलिच सुप्रीम रुहु बैट रोहु को समझाते है बाप का प्यार तो है ही जो भी सब रोहे है भलतमु प्रधान है जानते है यह सब जब घर में थे तो सद प्रधान थे सब को कल्प कल्प हमा कर शांती का रास्ता बताता हूँ वर देने की बात नहीं है ऐसे नहीं कहते धनवान भव आयुश्वान भव नहीं सतियोग में तुम ऐसे थे, परंदु आशिर्वाद नहीं देते हैं, कृपव आशिर्वाद नहीं मांगनी है, बाप, बाप भी है, तीछर भी है, यही बात याद करनी है, ओहु शिव बाबा बाप भी है तीचर भी है ज्यान का सागर भी है बाप ही बैट अपना और रचना के आदी मध्यांत का ज्यान सुनाते हैं जसे तुम चक्रवर्ती महराजा बन जाते हूं यह सारा ओल राउंड चक्र है ना बाप समझाते हैं इस समय सारी दुनिया रावन राज्ये में है रावन सिर्फ लंका में नहीं है यह है बेहद की लंका चारो तरफ पानी है सारी लंका रावन की थी अब फिर राम की बनती है लंका तो सोने की थी वहाँ सोना बहुत होता है एक मिसाल भी बताते है ध्यान में गया वहाँ एक सोने की इंत देखीं जसे यहां मिट्टी की है वहाँ सोने की होगी तो खयाल किया, सोना ले जाएं, कैसे कैसे नाटक बनाए है, भारत तो नामी ग्रामी है, और खंडों में इतने हीरे जवाहर नहीं होते, बाप कहते हैं, वे सबको वापस ले जाता हूँ, गाइट बन करके, चलो बच्चे, अब घर जाना है, आत्माई पतत है, पावन होने बगिर घर जा नहीं सकती है, पतित को पावन बनाने वाला एक बाप ही है, इसलिए सब यहां ही है, वापस कोई भी जा नहीं सकते, लौ नहीं कहता, बाप कहते है, बच्चे, माया तुम्हें, और ही जोर से देहे अभिमान में लाएगीं, बाप को याद करने नहीं देगी, तुमको खबरदार रहना है, इस पर ही युद्ध है, आखें बड़ा धुखा देती है, इन आखों को कबसे में जनी अधिकार में रखना है, देखा गया भाई बहन में भी द्रिष्टी ठीक नहीं रहती है, तो अब समझाया जाता है भाई भाई समझों, यह तो सब कहते हैं, हम सब भाई भाई हैं, परन्तु समझते कुछ भी नहीं, जिसे मैंडक ट्राट्रा करते रहते हैं, अर्थ कुछ नहीं समझते, अभी तम हर एक बात का यथार्थ अर्थ समझ गए हो, बाप मिठ मिठ बच्चों को बैट समझाते हैं, कि तुम भक्ति मार्ग में भी आशिक थे, मार्शूक को जाद करते थे, दुख में जट उनको याद करते हैं, हाई राम ही भगवान रहम करो, स्वर्ग में तुम ऐसे कभी नहीं कहेंगे, वहां रामराज्य ही नहीं होता है, तुमको रामराज्य में ले जाते हैं, तो उनकी मत पर चलना चाहिए, अभी तुमको मिलती है इश्वरिय मत, फिर मिलेगी दैवी मत, इसका ल्याणकारी संगम युग को कोई भी नहीं जानते हैं, क्योंकि सबको बताया हुआ है कलयुक, अजन छोटा बच्चा है, लाखों वर्ष पड़े हैं, बबा कहते, यह है भक्ती का घोर अंधियारा, ज्यान है सोजरा, ग्रामा अनुसार भक्ती की भी नोंद है, यह फिर भी होगी, अब तुम समझते हो, भगवान मिल गया, तो भटकने की दरकार नहीं रहती, तुम कहते हो, हम जाते हैं बाबा के पास, अथवा बाप दादा की पास, इन बातों को मनुष्य तो समझ ना सकें, तुम्हारे में भी, जिनको पूरा निश्चे नहीं बैठता, तुमाया एकदम हप कर लेती है, एकदम गज को ग्रहा हप कर लेता है, आश्चर रिवत सुन पुराने तो चले गए, उनका भी गायन है, अच्छे अच्छे महारतियों को माया हरा देती है, बाबा को लिखते हैं, बाबा, आप अपनी माया को नहीं भेजो, अरे, यह हमारी थोड़े ही है, रावन अपना राज्य करते हैं, हम अपना राज्य स्थापन कर रहे हैं, यह परंपरा से चला आता है, रावन ही तुम्हारा सबसे बड़ा दुष्मन है, जानते हैं, रावन दुष्मन है, इसलिए उनको हर वर्ष जलाते हैं, मैसूर में तो दो शहरा बहुत मनाते हैं, समझते कुछ नहीं, तुम्हारा नाम है शिव शक्ती सेना, उन्होंने फिर नाम बंदर सेना डाल दिया है तुम जानते हो बरोबर हम बंदर मिसल थे अब शिव बाबा से शक्ती ले रहे हो रावण पर जीत पाने बाप ही आकर राज योग सिखलाते हैं इस पर कथाएं भी अनेक बना दी है अमर कथा भी कहते हैं तुम जानते हो बाबा हम को अमर कथा सुनाते हैं बाकि कोई पहाड आदी पर नहीं सुनाते कहते हैं शंकर ने पार्वती को अमर कथा सुनाई शिव शंकर का चुत्र भी रखते हैं दोनों को मिला दिया है यह सब है भक्तिमार्ग दिन प्रति दिन सप्तमु प्रधान होते गए है, सत प्रधान से सतु होते हैं, तो दो कला कम होती है, त्वेता को भी वास्तव में स्वर्ग नहीं कहा जाता है, बाप आते हैं तुम बच्चों को स्वर्ग वासी बनाने, बाप जानते हैं, ब्रामभण कुल और सूर्वंशी, चंद्रवंशी कुल दोनों स्थापन हो रहे हैं, रामचंद्र को शत्रिय की निशानी दी है, तुम सब शत्रिय होना, जुमाया पर जीत पाते हो, कम माक से पास होने वाले को चंद्रवंशी कहा जाता है, इसलिए राम को बाण आदी दे दिया है, हिंसा तो त्रेता में भी होती नहीं, गायन भी है, राम राजा, राम प्रजा, परन्तु यह शत्रिय पन की निशानी दे दी है, तो मनुश्य मूझते हैं, यह हथियार आदी होते नहीं है, शक्तियों के लिए भी कटारी आदी दिखाते हैं, समझते कुछ भी नहीं है, तुम बच्चे अभी समझ गए हो के बाप ज्यान का सागर है, इसलिए बाप ही आदी मध्य अंत का रास समझाते हैं, बेहद के बाप का जो बच्चों पर लव है, बेहद के बाप का हू ना सके, एक किस जन्मों के लिए बच्चों को सुखदाई बना देते हैं, तो लवली बाप ठहराना, कितना लवली है बाप, जो तुम्हारे सब दुख दूर कर देते हैं, सुख का वर्षा मिल जाता है, वहादुख का नाम निशान नहीं होता, अभी यह बुद्धी में रहना चाहिए ना, यह भूलना नहीं चाहिए, कितना सहज है, सिर्फ मुरली पढ़कर सुनानी है, फिर भी कहते है, ब्राम्भणी चाहिए, ब्राम्भणी बिगर धालना नहीं होती, अरे सत्य नारायन की कथा तुम छोटे बच्चे भी याद कर सुनाते है, मैं तुमको रोज रोज समझाता हूँ, सिर्फ अल्फ को याद करूँ, यह ज्यान तुम सात रोज में बुद्धी में बैठ जाना चाहिए, परन्त बच्चे भूल जाते हैं, बाबा तो वंडर खाते हैं, अच्छा, मिठ मिठे सिकिलदे बच्चो प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रोहानी बाप की, रोहानी बच्चों को नमस्ते, रोहानी बच्चों की, रोहानी बाप दादा को गुद मॉनिं और नमस्ते, धालना के लिए मुख्य सार है पहला, बाप से आशिरवाद वक्रिपा नहीं मांगनी है, बाप पीचर गुरु को याद कर, अपने उपर आपे ही क्रिपा करनी है, मायासी खबरदार रहना है, आखें धोखा देती है, इन्हें अपने अधिकार में रखना है, दुसरा फालतु जर्मुई जग्मुई की बातें बहुत नुकसान करती है, इसलिए जितना हो सके, शान्त रहना है, मुख में मुहलरा दाल देना है, कभी भी उल्टा सुल्टा नहीं बोलना है, न खुद अशान्त होना है, न किसी को अशान्त करना है, वर्दान है, बाप की मदद से सुली को काटा बनाने वाले सदा निश्चंत और ट्रस्टी भवल, पिछला हिसाब सुली है, लेकिन बाप की मदद से वह काटा बन जाता है, पर इस्थितियां आनी जरूर है, क्योंकि सब कुछ यहां ही चुक्तु करना है, लेकिन बाप की मदद उन्हें काटा बना देती है, बड़ी बात को छोटा बना देती है, क्योंकि बड़ा बाप साथ है, इसी निश्ची के आधार से सदा निश्चिंत रहों और ट्रस्टी बन मेरे को तेरे में बदली कर हलकी हो जाओं, तो सब बोज एक सकेंड में समाप्त हो जाएंगे, स्लोगन है, शुब भावना के स्टॉक द्वारा नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करू, ओम शांते